बुलढाणा शहर में कोरोना वायरस से संक्रमित दो और मरीज सामने आए हैं। शनिवार को कोरोना से मरने वाले मरीज के दो परिजनों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के कारण बुलढाणा जिले में हड़कंप मच गया है। कोरोना संसर्ग से बुलढाणा में हुई पहली मौत के कारण बुलढाणा में सन्नाटा छा गया है। साथ ही यहाँ के नागरिकों में भय का वातावरण देखा जा रहा है। जिला प्रशासन ने यहाँ पूरी तरह से नाकाबंदी लगा दी है। निमोनिया बीमारी के कारण शहर के एक निजी अस्पताल में उपचार कर रहे मरीज की हालत गंभीर होने के बाद उसे जिला अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में दाखिल किया गया था, जिसकी शनिवार को मौत हो गई थी। जिसके बाद उसके स्वैब के सैंपल नागपुर प्रयोगशाला भेजे गए थे, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसके कारण पूरे जिले में आतंक फैल गया था। बुलढाणा में दो दिन पहले मृत कोरोना वायरस पॉजिटिव के संपर्क में आए 32 लोगों के नमूने नागपुर जांच के लिए भेजे गए थे, जिसमें से 20 की जांच रिपोर्ट निगेटिव आई है। परंतु मंगलवार की सुबह आई रिपोर्ट में दो की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के कारण बुलढाणा जिले में हड़कंप मच गया है। दो लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने की पुष्टि जिला शल्य चिकित्सक डॉक्टर प्रेमचंद पंडित ने की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिन लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, उसमें से एक, एक व्यक्ति की आयु पैंसठ वर्ष जबकि दूसरे की आयु तेरह वर्ष है। यह दोनों कोरोना वायरस से संक्रमित मृत व्यक्ति के रिश्तेदार है।